Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? मैं हूं स्मिता और मेरे चैनल smitadiamond में आप लोग का स्वागत करती हूं। तो आज है जन्माष्टमी और आज डेट है नाइनटीन। तो अभी मैं जा रही हूँ भगवान जी को नहलाने धुलाने। और मैं उसे व्रत तो नहीं रहती हूँ, लेकिन भगवान जी की सेवा मैं करती हूँ हर साल। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि अभी मैंने पूजे के जो बर्तन वर्तन होते हैं मैंने सब धो लिया है और इसके बाद मैं भगवान जी को नहलाऊँगी और प्रसाद बनाऊँगी। तो चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ कि आज के दिन मैं क्या-क्या करती हूँ। और ये सब उनके पुराने कपड़े हैं, तो मैं अभी उनको नहला धुला कर नए कपड़े पहनाऊंगी। और ये मैं पूजा की तैयारी के लिए चौकी लगा दी हूँ। और यहाँ पर कान्हा जी का झूला है, तो अभी उनका जन्म नहीं हुआ है, तो अभी मैं उनको नहला धुला कर इस तरह से तैयार कर रही हूँ। तो और आप लोगों को अगर मेरी वीडियो पसंद आ जाए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो जैसा कि लोग देख सकते हैं कि मैंने कान्हा जी का जो पुराना कपड़ा था मैंने उसको उतार दिया है और ये बगल में मैंने नए कपड़े मंगाए हुए हैं। और यहाँ पर मैं पंचामृत से भगवान जी को स्नान करा रही हूँ। और जिस तरह से हम छोटे बच्चों को नहलाते हैं ना, उसी तरह से मैं भगवान जी को भी नहला रही थी और बहुत ही अच्छा लग रहा था मुझे। और मैं हर साल इसी तरह से करती हूँ दो तीन सालों से। और पंचामृत से नहलाने के बाद मैं इनको पानी से फिर से नहलाऊंगी और अच्छे से इनको हम पोंछ देंगे। इसके बाद मैं भगवान जी के नए वस्त्र निकाल रही हूँ और उनको नए वस्त्र पहनाकर मैं अच्छे से तैयार करूँगी, क्योंकि आज कान्हा जी का बर्थडे है। तो जैसे हम लोग अपने बच्चों का करते हैं उसी तरह से हम कान्हा जी का भी करते हैं घर पे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि मैं उनको कपड़े पहना रही हूँ और बहुत ही खूबसूरत सा ये कपड़ा लेके आए थे, लेकिन थोड़ा सा जो है कि इसकी साइज़ छोटी हो गई थी कपड़े की, लेकिन ठीक था और मुझे बहुत ही अच्छा लगा। उनकी पगड़ी और कपड़े मुझे पहनाना बहुत ही अच्छा लगता है।
और यहाँ पर मैंने कान्हा जी को अच्छे से तैयार कर दिया है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि मैंने झूले को भी अच्छे से सजा दिया है और कान्हा जी बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे। और मैं उनको रोरी, चंदन, टीका और जो भी उनका प्रसाद होता है मैंने सब बना के रख दिया है। और यहाँ पर मैं दिया और धूप कर दूँगी। और यहाँ पर मैं अभी पूजा कर ही रही थी, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि बगल में मेरा बेटा बैठा हुआ है, तो वो भी रो रहा है कि हमको भी कान्हा बनाइए, क्योंकि मैं अपने छोटे बेटे को हर साल कान्हा बनाती हूँ, तो रो रहा था कि मुझे कान्हा बनाइए। तो मैं उसको शाम को ही कान्हा बना दी थी। तो पूजा करने के बाद तो हम लोग बगल में पुलिस लाइन है चले गए थे और ये भी जिद कर रहा था जाने के लिए, तो इसको भी लेके चले गए थे। और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा भीड़ रहती है और छोटा मोटा मेला भी लगता है जिसमें झूले वाले रहते हैं बच्चों के लिए। और एक दो लोग अरु के साथ सेल्फी भी लिए थे क्योंकि वो कान्हा बन के गया था, तो थोड़ा सा अजीब लग रहा था, लेकिन रो रहा था तो हम लोग लेके चले गए थे। और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि इधर भीड़ काफ़ी ज़्यादा है, तो गर्मी भी लग रही है भीड़ की वजह से, तो मैं ज़्यादा वीडियो शूट नहीं कर पाई हूँ। मैं आप लोग को थोड़ा सा दिखाने के लिए शूट कर ली हूँ। और यहाँ पर जो हमारे कान्हा जी हैं वो झूला नहीं कार में झूल रहे हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि आज उनका दिन होता है तो भाई उनको कार में झुलाना ज़रूरी है, तो हम लोग कार में बैठा दिए हैं और कान्हा जी झूला झूल रहे हैं और उनको बहुत ही अच्छा लग रहा था। अगर आप लोगों को जानना है कि मैंने कान्हा जी कैसे बनाया हुआ है तो मेरी प्रीवियस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं कि मैं हर साल अरु को कान्हा बनाती हूँ। मैंने इस पे एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, तो आप उसको जाके देख सकते हैं। और ये मैंने घर के ही चीज़ों से बनाया हुआ है, कुछ भी नहीं ख़रीदा हुआ है। तो अभी हम लोग घर पे आ गए थे और बहुत ही ज़्यादा थकान हो गई थी आने के बाद, तो हम लोग वीडियो नहीं बना पाए। और यहाँ पर बारह बज चुके हैं, तो यहाँ पर हम लोग पूजा कर लिए हैं। कान्हा जी का जन्म भी हो चुका है और आरती उरती भी हम लोग कर लिए हैं, वीडियो नहीं शूट हो पाई है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि कान्हा जी का जन्म हो गया है, तो यहाँ पर झूला झुला रहा है मेरा बेटा। और कान्हा जी का जन्म हो जाने के बाद हम लोगों ने बारी बारी झूला झुलाया था। मेरे घर में बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है, थोड़ी सी ही जगह है, उसी में मैं इस तरह से रख कर पूजा कर लेती हूँ। तो हम लोगों की पूजा हो चुकी है, सब लोगों ने झूला झुला लिया है। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.